भाईयों बहनों, कॉंग्रेस ने अपने लंबे शासन में हिमाचल का जितना नुक्षान किया है उसकी भरपाई के लिए और फिर तेजगती से काम कर ले के लिए भाजपा को दुबारा जीताना, भाजपा को बार बार जीताना और दिल्ली की मोदी सरकार की भी भाजपा सरकार को पूरी मदद मिलती रहे ये पक्का करने वाला ये चुनाव है साथियों कॉंग्रेस कैसे काम करती है इसका मैं आपको एक उधान देता है एक एक चीज़ याद रखे भुलना मत पचांच साल से जादा हो गए जब कॉंग्रेस ने गरीबी हटाओ की बात कही थी जब भी आओ गरीबी हटा के नारे दगाओ गरीबी हटाओ नारे लगाओ बादा करना और लोग भी मानते जहाँ यार गरीबी जाएगी चुनाव होते गए गरीबी हटाओ का नारा देकर कॉंग्रेस सरकार बनाती गई लेकिन देश से गरीबी नहीं हती जूठे बाइदे करना जूठी गारंटी देना ये कॉंग्रेस की पुरानी तरकीव रही है आपको याद होगा किसानों को कर्ज माफी के नाम पर कॉंग्रेस किस तरह जुझ बोलती रही इसका गवा भी पुरा देश रहा है कॉंग्रेस की सच्चा ये है कि 2012 में जिस गोषना पत्र पर वो चुनाव जीते मैं आज से 10 साल पहले की बात कर रहा हूँ उसमें आप निकाल करके देख लीजिए 2012 में उनके जो वादे किये थे जो उनके गोषना पत्र में लिखा था एक भी काम उन्होंने 2012 से 17 आपने उनको सरांखों पर बिठाया आपका एक भी काम उन्होंने किया नहीं खोल करके देखा नहीं गोषना पत्र उन्होंने जबकि भाजपा की पहचान है कि जो हम कहते हैं उसे पूरा करने के लिए दिन रात खपा देते हैं भाजपा जो संकल्प लेती हैं उसकी शिद्धी करके दिखाती हैं भाजपा ने जम्मु कश्मी से आर्टिकल 370 हताने का संकल्प लिया दिया था ना पूरा किया अक ने किया। पूरा किया ग ने किया भाजपा ने राम मंदिर बनाने का संक्रप लिया था और वो दिरने भी इसी हिमाचल की धरति में पालबूर में भाजपा की वरकिंग कमिटी में निरने किया गया था भाई आज राम मंदिर बन रहा है कि नहीं बन रहा है अब बताइए बन रहा है कि नहीं बन रहा है ऐसे नहीं जड़ा जोरों से बोलिए बन रहा है कि नहीं बन रहा है बादा निभाया कि नहीं निभाया बतन पुरा किया कि नहीं किया साथ यो भाजपा के संकल्पों के सिद्धी का एक और दुरा ये तो हमारी वीरों की भूमी है हर परिवार फोजी परिवार है हर घर हिंदुस्तान के शुरुच्छा का कीला है अब देखिए बन रैंक बन पेंशन एक ऐसा उदारन है और कॉंग्रेस को जानने समझ लेक लिए काफी है कॉंग्रेस चालिस साल से देश के फोजियों को हर चुनाव में वादा करती थी आपके हिमाचल के मेरे फोजी परिवार पराबरियाद होगा हर बार वादा करते थे बन रैंक बन पेंशन बसा आजाएगा चुनाव जितादो आजाएगा कितनी सरकारे बनी कितनी प्रदान मंत्रिया ये कितनी बार वादे करके गए लिकिन इतने वर्षों तक केंद्र में कॉंग्रेस की सरकार रहने के बावजुद भी बेक कभी भी बन रैंक बन पैंशन को लागू नहीं किया और दिखावे के लिए बजेट में मामली 100-200-300 करूट डूपर डाल देते जो लिख देते थे इससे होना नहीं था ये आँख में धुल जोक रहे कि उनकी आदत जूठे वादे करना चुना और जीतना फिर बूल जाना यही उनका चरीतरा हिमाचल में हर बार वो जुड बोलते रहे देव भूमी में जुड बोला है देश की वीर माताओं के सामने जुड बोला देश के वीर जमानों के सामने जुड बोला भाईयो बैनो मैं हिमाचल में आया था 2014 में चुनाओ में आपके वोट मांगने के लिए आया था और मैंने हिमाचल में आकर के मैं कहा था मैं जानता हूं मामला बहुत बड़े धन का है धन खर्च करना पड़ेगा तीजोरी खाली करने पड़ेगी लेकिन यह बादा मैं बादा हमने पुरा किया नहीं किया किया नहीं किया बादा 40 साल तक उन्हों ने किया था नहीं पुरा किया हमने बादा किया पांच साल के बीतर पुरा कर दिया था भाईयो जुबा की कीमत होती है और लोक तंत्र में भारतिये जनता पार्टी की जुबा जनता जनारदन को समर्पित होती है जनता जनारदन के लिए संकल्पित होती है भाईयों वन रैंक वन पेंशन लागू होने की विज़र से हमारे रिटाइर फोजी साथियों की जेब में उनके परिवार के पास पहले जो पेंशन जाता था उससे अतिरिक और साथ हजार करोड रुपिया मेरे इन फोजी परिवारों के जेब में गए भाईयों साथ हजार करोड रुपिया बहुत बड़ी अमाउंट होती है आप ध्यान दीजिए साथ यो क्या कॉंग्रेस सरकार होती तो यह साथ हजार करोड रुपिया मेरे फोजी परिवारों के घर में आते क्या फोजी परिवारों के विद्वाओं के घर में जाते क्या भाईयों भेणों कॉंग्रिस की सरकार होती तो आज भी one rank one pension के नाम पर आप लोगों को ठगती रहती साथियों उनके बादे कभी सही नहीं निकले इस चुनाव में भी बादे करने में पीछे नहीं अटेंगे उन पे भरोसा मत करना